सभी भगवत प्रेमियों को राधे राधे, जय श्री राधे। भगवत प्रेमियों, भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की एकादशी पद्मा एकादशी के नाम से जानी जाती है। इस वर्ष 14 सितंबर 2024 वार शनिवार को पद्मा एकादशी का पर्व मनाया जाएगा। इस दिन भगवान श्री विष्णु के वामन रूप की पूजा की जाती है। इस व्रत को करने से व्यक्ति के सुख सौभाग्य में बढ़ोतरी होती है। इस एकादशी के विषय में एक मान्यता है कि इस दिन माता यशोदा ने भगवान श्री कृष्ण के वस्त्र धोए थे। इसी कारण से इस एकादशी को जल झूलनी एकादशी भी कहा जाता है। मंदिरों में इस दिन भगवान श्री विष्णु की पालकी में बिठाकर शोभा यात्रा निकाली जाती है। गंगा के बाहर जाकर उनको स्नान कराया जाता है। इस अवसर पर भगवान श्री विष्णु के दर्शन करने के लिए लोग सैलाब की तरह उमड़ पड़ते हैं। इस एकादशी के दिन व्रत कर भगवान श्री विष्णु जी की पूजा की जाती है। दर्शकों, अब आप पूरी कथा सुनिए। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की एकादशी की कथा। युधिष्ठिर ने पूछा, हे भगवान, भादों की शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम तथा उसकी विधि क्या है? उस एकादशी के व्रत को करने से कौन सा फल प्राप्त होता है तथा उसका उपदेश कौन सा है? भगवान श्री कृष्ण बोले, धर्म युधिष्ठिर, राजश्रेष्ठ, अब मैं अनेक पाप नष्ट करने वाली तथा अंत में स्वर्ग देने वाली भादो मास की शुक्ल पक्ष की वामन एकादशी की कथा कहता हूँ। इस एकादशी को जयंती एकादशी भी कहते हैं। इस एकादशी की कथा सुनने मात्र से ही समस्त पापों का नाश हो जाता है। इस एकादशी के व्रत का फल वाजपेयी यज्ञ के फल से भी अधिक है। इस जयंती एकादशी की कथा से नीच और पापियों का उद्धार हो जाता है। यदि कोई धर्मपरायण मनुष्य इस एकादशी के दिन मेरी पूजा करता है, मैं उसे संसार की पूजा का फल देता हूँ। जो मनुष्य मेरी पूजा करता है उसे मेरे लोक की प्राप्ति होती है, इसमें किंचित मात्र भी संदेह नहीं है। जो मनुष्य इस एकादशी के दिन भी वामन भगवान की पूजा करता है, वह तीनों देवता अर्थात ब्रह्मा, विष्णु, महेश की पूजा करता है। जो मनुष्य इस एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें इस संसार में कुछ भी करना शेष नहीं रहता है।
एकादशी के दिन श्री विष्णु भगवान करवट बदलते हैं, इसीलिए इसे परिवर्तनी एकादशी भी कहते हैं। धर्म युधिष्ठिर बोले, हे भगवान, आपके वचनों को सुनकर मुझे कुछ संदेह हो रहा है कि आप किस प्रकार सोते हैं तथा करवट बदलते हैं। आपने बलि को क्यों बांधा और वामन रूप धारण करके क्यों लीलाएं की? चातुर्मास की व्रत की विधि क्या है तथा आपके शयन करने पर मनुष्य का क्या कर्तव्य है, वह सब विस्तार पूर्वक बताइए, कहिए। भगवान श्री कृष्ण बोले, राजन, अब आप पापों को नष्ट करने वाली कथा का श्रवण करें। त्रेता युग में एक बलि नाम का दानव था। वह अत्यंत भक्त, दानी, सत्यवादी तथा ब्राह्मणों की सेवा किया करता था। वह अपनी भक्ति के प्रभाव से स्वर्ग में इंद्र के समान राज्य करने लगा। इंद्र तथा अन्य देवता इस बात को सहन न कर सके और भगवान से प्रार्थना करने लगे। अंत में भगवान ने वामन रूप धारण किया और अत्यंत तेजस्वी ब्राह्मण बालक के रूप में राजा बलि को जीता। धर्म युधिष्ठिर बोले, जनार्दन, आपने वामन रूप धारण करके बलि को किस प्रकार जीता, वह सब विस्तार से मुझे समझाइए। भगवान श्री कृष्ण बोले, राजन, मैंने वामन का रूप धारण करके राजा बलि से याचना की। राजन, आप मुझे तीन पग भूमि दे दो, इससे आपको तीन लोक के दान का फल प्राप्त होगा। राजा बलि ने इस याचना को स्वीकार कर लिया। वह तीन पग भूमि देने को तैयार हो गया। तब मैंने अपने आकार को बढ़ाया और भूलोक में पैर, भूलोक में जंगा, स्वर्गलोक में कमर, महलोक में पेट, जनलोक में हृदय, तपलोक में कंठ और सत्यलोक में मुख रखकर अपने सिर को ऊंचा उठा लिया। उस समय सूर्य, चंद्र, नक्षत्र, इंद्र तथा अन्य देवता आदि शास्त्रानुसार मेरी स्तुति करने लगे। उस समय मैंने राजा बलि से पूछा, राजन, अब मैं तीसरा पैर कहाँ रखूं? इतना सुनकर राजा बलि ने अपना सिर नीचा कर लिया। उस पर मैंने अपना तीसरा पैर रख दिया। वह भक्त दानव पाताल को चला गया। दर्शकों, यहाँ एक छोटा सा कहावत भी कहते हैं, बलि चाहते आकाश को पहुंचा दिए पाताल। मन इच्छा होती नहीं प्रभु इच्छा तत्काल, बलि चाहते आकाश को पठा दिए पाताल। मन की इच्छा व्यक्ति की कभी पूरी नहीं हो सकती है, क्योंकि बलि की इच्छा थी आकाश में जाने की, लेकिन वो उल्टा लेट गए, इसी कारण वो पाताल के राजा बने।
वह पाताल चले गए। जब मैंने उसे अत्यंत दुखी पाया तो मैंने उससे कहा, हे बलि, मैं सदैव तुम्हारे पास ही रहूँगा। भादों के शुक्ल पक्ष की एकादशी को परिवर्तनी नामक एकादशी के दिन मेरी एक प्रतिमा राजा बलि के पास रहती है और एक क्षीर सागर में शेष नाग पर शयन करती रहती है। इस एकादशी को विष्णु भगवान सोते हुए करवट बदलते हैं। इस दिन त्रिलोकी के नाथ श्री विष्णु भगवान की पूजा की जाती है। इसमें चावल और दही सहित रूप, रूपा का दान दिया जाता है। इस रात्रि को जागरण करना चाहिए। इस प्रकार व्रत करने से मनुष्य समस्त पापों से मुक्त होकर स्वर्ग लोक को चला जाता है। जो मनुष्य पापों को नष्ट करने वाली इस कथा को सुनते हैं, उन्हें अश्वमेघ यज्ञ का फल मिलता है। कथा का सार क्या है? व्यक्ति दान करे किंतु दान करके अभिमान ना करे। अहंकार व्यक्ति को ले डूबता है। राजा बलि ने अभिमान किया और पाताल को चला गया। इससे यही, यही ज्ञात होता है कि अति हर कार्य की बुरी होती है। कहते ना, <clears throat> ऐसी वाणी बोलिए जो मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपो शीतल हो। हैं तो ज़्यादा अधिक भी नहीं बोलना चाहिए और ज़्यादा कम भी नहीं बोलना चाहिए। इसीलिए कोई भी कार्य है वो अति अच्छा नहीं रहता है। तो दर्शकों, आपको हमारी कथा कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताएं। अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य ही सब्सक्राइब कर लें। हम प्रतिदिन अपने चैनल पर राशिफल बताते हैं, डाउनलोड करते हैं, राशिफल अपलोड करते हैं। आप प्रतिदिन शाम को छः बजे अगले दिन का राशिफल एक दिन पहले शाम को छः बजे देख सकते हैं। और अगर आपने किसी प्रकार की पूजा पाठ करानी है, जैसे गृह प्रवेश, नामकरण की पूजा और अन्य किसी तरह के मंत्र जाप या श्रीमद् भागवत कथा पितरों की शांति के लिए करानी है, तो आपसे, आप हमसे दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हम कार्य करने के लिए तैयार हैं, पूजा पाठ करने के लिए तैयार हैं। मैं विदा लेता हूँ। राधे राधे, जय श्री राधे।